हम्म।
धन्यवाद। आज मेरा नाम जनक कुमार, मैं India republic न्यूज़ में आप सबों का स्वागत करता हूँ।
पंचायत चुनाव में दिख रहा प्रत्याशी का उत्साह, लगमा पंचायत से कुंदन पाठक मैदान में। बता दें कि बिहार में इस समय पंचायत चुनाव का माहौल चल रहा है, जहां सभी प्रत्याशी अपना दमखम दिखाने लगे हैं। इसी क्रम में हमारे संवाददाता भागलपुर बिहार के कहलगांव प्रखंड की लगमा पंचायत पहुंचे, जहां उन्होंने मुखिया प्रत्याशी कुंदन कुमार पाठक से चुनावी मुद्दे के बारे में बातचीत की, जिसमें उन्होंने मुखिया नहीं रहते हुए भी जो भी विकास किए हैं उनके बारे में बताया और जो भी थोड़ा बहुत रह गया, जनता हमें मौका दे, मैं सारा काम कराऊंगा। आपको बता दें कि कुंदन कुमार पाठक पहली बार मैदान में उतरे हुए हैं। उन्होंने जनता जनार्दन से सहयोग की अपील की है। इसके साथ में ही पंचायत के कार्यों को सुचारू रूप से करेंगे एवं पंचायत के विकास में एक नया मुकाम लाएंगे, ऐसा उन्होंने वार्ता के दौरान कहा।
हम्म।
धन्यवाद। आज मेरा नाम जनक कुमार, मैं India republic न्यूज़ में आप सबों का स्वागत करता हूँ। आज हम लोग प्रखंड कहलगांव के लगमा पंचायत में आए हुए हैं घूम फिर के। हम लोग आज कुंदन कुमार के, कुंदन पाठक जी के आवास युद्ध पे हम लोग कुछ बातचीत करने आए हैं, जो कि मुखिया प्रत्याशी हैं। कहते हैं ना लोग कि समाज में ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो समाज को एक अस्तित्व कर सके, लोगों की विकास कर सके। हम इसी सोच पे आकर आज हम बात करना चाहते हैं। यहाँ पे चौपाल पे बैठे हुए अपने आवास चित्र पे सभी समाज के कुछ लोग हैं, जिसे हम जानना चाहेंगे कि समाज की विकास के लिए आप क्या सोच रहे हैं। और हम कुछ पहले परिचय पात्र होना चाहेंगे कुंदन कुमार पाठक से। जय हिंद। सर, आपका नाम?
कुंदन कुमार पाठक।
जी।
जी।
आप लगमा पंचायत के मुखिया पद के उम्मीदवार हैं।
जी।
मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करना चाहता हूं कि आप मुखिया पद ही क्यों चुने?
जी, दरअसल ऐसा है कि मुखिया पद एक ऐसा पोस्ट है कि यहाँ से समाज का विकास किया जा सकता है।
जी सर, जी सर।
और हमारा पंचायत ऐसा रहा, भ्रष्टाचार युक्त पंचायत रहा है विगत के पंद्रह सालों से।
जी। से आप कुंदन जी के साथ या फिर आपका नया प्रतिनिधि आने पर क्या सोच रख सकते हैं, आप क्या सोचना चाहते हैं अपने समाज के लिए?
हम लोग कुंदन पाठक के साथ हैं।
जी।
और इनकी जो सोच है, इनकी जो विकास की जो इन्होंने एक बनाया है अपना, तो उसके देखते हम लोग इनके साथ हैं और इनकी सोच जो इन्होंने विकास का एक मुद्दा बनाया और भ्रष्टाचार मुक्त जो पंचायत का इन्होंने नारा दिया है।
जी।
इस कारण हम लोग साथ हैं और ग्रामीण जनता भी हमारे से ग्रामीण जनता भी इनके साथ है। इन इनका जो विकास को मुखिया प्रत्याशी होने से पूर्व ही इन्होंने जितने समाज में काम किए वो आज सभी लोगों के वोट पर हैं।
जी। क्या आप बता सकते हैं आपने आज सभी आप लोग बैठे हुए हैं, India news India Republic news जानना चाहती है कि आप कुंदन जी के कुछ कह रहे हैं कि आप समाज में कुछ अच्छी उन्नति के ये बिना पद पे रहने के बावजूद भी समाज का सेवा इन्होंने किया है, तो क्या ऐसे सेवाओं का नाम बता सकते हैं जो कि आपके नज़र में है, समाज के नज़र में हो?
हाँ मैं गिना सकता कई काम हैं इन्होंने जो अभी बिना पद पे रहे हुए किए हैं। जैसे पूरे पंचायत इन्होंने पूरा लाइटिंग किया है और जब गाय का खुरहा रोग हुआ था कुछ दिन पहले, इन्होंने अपना खुद अपने पैसे से चिकित्सक बुलाकर पंचायत में गाय का गाय के बीमारी को दूर किए।
जी जी। जी।
जो जहाँ भी चापा नल हुआ, जो गरीब बस्तियों में हो, जहाँ भी हो, उन्होंने पेयजल की वहाँ सुविधा कराई और उनको ठीक कराया। ऐसे इनके बहुत सारे काम हैं जो कि मैं गिना सकता हूँ।
जी।
इनके मुख्य कामों में से है कि इन्होंने समाज के सेवा के लिए इन्होंने काम दिया। इस कारण से हम लोग इनके साथ जुड़े हुए हैं।
जी जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद। हम आगे बैठे हुए वक्तव्य से बात करना चाहूँगा। सर आपका नाम परिचय के साथ।
अमित कुमार पाठक।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका इंडिया रिपब्लिक न्यूज़ में। आप बता सकते हैं कि समाज में आप कुंदन जी के पक्ष में आप हैं या कैसा उम्मीदवार चाहते हैं जो कि आपको इस समाज में लेकर सके?
हमें एक ऐसे नेता की तलाश थी जो भय, भूख और भ्रष्टाचार से इस समाज को मुक्त करवा सके।
जी। जी।
तो वैसे प्रत्याशी का जो गुण है, हम ये कुंदन कुमार पाठक जी में देख रहे हैं और ये स्वच्छ छवि के नेता हैं और इन्होंने पंचायत के विकास के लिए अभी तक काम करवाए हैं, जैसे लाइटिंग की व्यवस्था करवाई है, बहुत सारे चापाकल के उन्होंने दुरुस्त करवाया है।
जी। जी जी। जी। हम्म। जी।
तो हमें ऐसे युवा नेता की आवश्यकता थी जो जुझारू हो, लगनशील हो, कर्मठ हो और भय, भूख और भ्रष्टाचार से समाज को मुक्त करवा सके।
जी।
इसीलिए हम लोगों ने इनका समर्थन किया है।
बहुत बहुत धन्यवाद। यानी कि आप सभी लोग, आप सभी लोग, आप सभी लोग जो है कि इस विषय में हैं। मैं और यहाँ के युवा हैं, मैं इनसे बात करना चाहूँ, उनसे पहले परिचय होना चाहूँगा कि सर आपका शुभ नाम?
जी मेरा नाम गोलू कुमार है।
जी जी।
और जब आप इनके बारे में पूछ रहे हैं तो जी मैं इसी पंचायत लगमा पंचायत से बिलोंग कर रहा हूँ।
आप किस पंचायत से बिलोंग करते हैं? लगमा पंचायत से। आपका क्या मुख्य उद्देश्य है अपनी समाज के प्रति? क्या चाहते हैं समाज में उन्नति कैसी विधिवत हो जो कि हमारे समाज में गरीब हो या उच्च वर्ग नीचे जो भी हो, जात पात से उठकर हमारे समाज में किस तरह का प्रतिनिधि चाहते हैं और कैसे लोगों को अपने क्षेत्र में लाना चाहते हैं जो कि आपके समाज का उन्नति हो, इस पर क्या आप कह सकते हैं, बताइए जरा।
हम युवा लोग हैं, ये तो उम्मीद है शिक्षा के क्षेत्र में बहुत पिछड़ा हमारा पंचायत है।
जी।
तो निश्चित तौर से इन्होंने जो काम किया है, अभी हम देख रहे हैं कि कई लड़के क्यूज में आठ बजे तक नहीं जगते थे पढ़ने का काम।
जी। जी।
और मैंने देखा कि दस दस बजे तक वो जग कर और खुले जगह पे आराम से पढ़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इन्होंने जो अपना विकास किया है, जबकि इनका कोई अभी पद नहीं है, रोशनी का काम इन्होंने किया और रोशनी का काम किया है और निश्चित तौर से उसका लाभ शिक्षा के क्षेत्र में पड़ रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद। यानी कि हम एक बुजुर्ग यहाँ पे बैठे पितातुल हैं हमारे समाज से। मैं चाहूँगा कि क्योंकि कहते हैं ना, उम्र की जब पड़ाव बढ़ती है तो कहीं ना कहीं अनुभव और विचार दोनों बढ़ जाता है। हम बात करते हैं यहाँ के वरिष्ठ नागरिक में हैं। चाचा, आपका नाम क्या है?
ब्रज किशोर पाठक।
जी जी। तो आप आप इस समाज या आपका पंचायत में पढ़ते हैं?
हाँ लगमा पंचायत है।
लगमा पंचायत में हैं।
जी हाँ।
जी। आप इस विषय पे मुखिया प्रतिनिधि के यहाँ सभी लोग बैठे हुए हैं और ये इनके बारे में और समाज के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
जी।
क्योंकि आप तो बुज़ुर्ग हैं और आपसे ज़्यादा कुछ समाज को बताइए जो कि दिक्कतें हैं जो हमारे कुंदन जी इस चीज़ पर रख रख सके अपनी योगा को।
देखिए, त्रिस्तरीय पंचायत का चुनाव ये बीसवा चल रहा है, तीन हो चुका है, चार चार हो चुका है, बीस साल हो गया। और चारों चुनाव को हमने फेस किया है और चुनाव के सभी प्रत्याशी मेरे पास आए हैं और हम एक ऐसे व्यक्ति हैं कि समाज का विकास में हम पूर्ण विश्वास करते हैं।
जी। जी।
मेरा जो क्षेत्र है,
लास्ट में आवाज़ करा।
मेरा जो क्षेत्र है, दलितों का क्षेत्र है
जी।
और हम लोग किसान हैं।
जी
हम लोग दलितों से जुड़े हुए हैं, गरीबों से जुड़े हुए हैं। हमको उनके तकलीफ़ का बहुत ज़्यादा अनुभव है और लोगों से। अब देखिए, हमारे यहाँ बहुत लोग ऐसे हैं जिनको कोई कमी नहीं है, लेकिन उनका इंदिरा आवास मंजूर हुआ है।
जी।
कैसे हो गया? आपने पक्षपात किया, पूर्व के मुखियाओं ने पक्षपात किया।
जी जी।
और हम इस पूरे पंचायत में एक ही दो घर हैं, लेकिन यहाँ की समस्याओं को हल हम लोग करते हैं, ईमानदारी से करते हैं।
जी। जी। जी।
जिसको कोई नहीं सहायता देता उसको मैं सहायता देता हूँ। तो आप समझ सकते हैं उसके प्रति हमको कितना दर्द है।
यानी कि आप समाज के प्रति बुज़ुर्ग हैं भी और समाज को अपने कंधे के साथ कंधा मिलाकर आप समाज को आगे बढ़ाना चाहते हैं।
हमारा है तो हाँ, तो हमने इनको कहा कुछ ऐसा कीजिए मुखिया जी, चुनाव तो सभी लड़ते हैं, जीत करके सो जाते हैं, भेंट होना मुश्किल है, घर में रहते हैं, कहते हैं कि कहलगाँव गए।
जी। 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 जी जी। जी। जी।
तो हमारा कहना है कि कुछ आप नहीं कीजिएगा तो दो घर वाले को आजकल तो जानते ही हैं कैसे वोट मिलता है ना।
लाल काला पर या नहीं तो जात और पात पर। मेरा कहना है आप जाति से ब्राह्मण हैं, आपका कर्म है समूह को आशीर्वाद देना, तो फिर आपके आशीर्वाद से जनता क्यों अलग रहे? तो आप जनता को आशीर्वाद दीजिए, आशीर्वाद से कुछ नहीं होता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
कुंदन कुमार पाठक जिंदाबाद जिंदाबाद।